हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल शैक्षिक पटल पर। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें।
हम भारतीय पेड़ पौधे, नदी सबका मानवीय रूप पूजते हैं। आज हम बात करेंगे माँ नर्मदा की, नर्मदा नदी की। नर्मदा नदी की कथा जनमानस में कई रूपों में प्रचलित है। कहते हैं माँ नर्मदा चिरकुंवारी रह गई थी। नर्मदा का सात्विक सौंदर्य, चारित्रिक तेज और भावनात्मक उफान नर्मदा परिक्रमा के दौरान हर संवेदनशील मन महसूस करता है। कहने को वह नदी रूप में है, लेकिन चाहे अनचाहे भक्त उनका मानवीकरण कर ही लेते हैं। पौराणिक कथा और यथार्थ के भौगोलिक सत्य का सुंदर सम्मिलन उनकी इस भावना को बल देता है और वे कह उठते हैं, नमामि देवी नर्मदे। जो पौराणिक कथाएं हैं नर्मदा नदी के विषय में, वह भौगोलिक सत्य से मिलकर बिल्कुल स्पष्ट दिखती हैं। आइए सुनते हैं। माँ नर्मदा कहते हैं, नर्मदा ने अपने प्रेमी सोनभद्र से धोखा खाने के बाद आजीवन कुंवारी रहने का फैसला किया, लेकिन क्या वह सचमुच गुस्से की आग में चिरकुमारी बनी रही या फिर प्रेमी सोनभद्र को दंडित करने का यही बेहतर उपाय लगा? आत्मनिर्वासन की पीड़ा को पीते हुए स्वयं को पर ही आघात किया। नर्मदा की प्रेम कथा लोकगीतों और लोक कथाओं में अलग अलग मिलती, लेकिन हर कथा का अंत कमोबेश यही कि सोनभद्र के नर्मदा की दासी जुहिला के साथ संबंधों के चलते नर्मदा ने अपना मुंह मोड़ लिया और उल्टी दिशा में चल पड़ी। ध्यान देने योग्य बात है कि नर्मदा नदी उल्टी बहती है। सत्य कथा कथ्य का मिलन देखिए, नर्मदा नदी विपरीत दिशा में ही बहती है। नर्मदा और सोनभद्र की शादी होने वाली थी। विवाह मंडप में बैठने से ठीक पहले नर्मदा को पता चला कि सोनभद्र की दिलचस्पी उसकी दासी जुहिला में है। यह आदिवासी नदी मंडला के पास बहती है। प्रतिष्ठित कुल की नर्मदा यह अपमान सह न सकी और मंडप छोड़कर उल्टी दिशा में चली गई। सोनभद्र को अपनी गलती का एहसास हुआ तो वह भी नर्मदा के पीछे पीछे भागा और यह गुहार लगाते हुए, लौट आओ नर्मदा, लेकिन नर्मदा को नहीं लौटना था, वह नहीं लौटी। अब आप कथा का भौगोलिक सत्य देखिए कि सचमुच नर्मदा भारतीय प्रायद्वीप की दो प्रमुख नदियों गंगा और गोदावरी से विपरीत बहती है।
यानी पूर्व से पश्चिम की ओर। कहते हैं आज भी नर्मदा एक बिंदु विशेष सोनभद्र से अलग होती दिखाई देती है। कथा की फलश्रुति यह है कि नर्मदा को इसलिए चिरकुंवारी नदी कहा गया है कि ग्रहों के किसी विशेष मेल पर स्वयं गंगा नदी भी यहाँ स्नान करने आती है। इस नदी को गंगा से भी अधिक पवित्र माना गया है। मत्स्य पुराण में नर्मदा की महिमा इस तरह वर्णित है। कनखल क्षेत्र में गंगा पवित्र है, कुरुक्षेत्र में सरस्वती, परंतु गांव हो या वन, नर्मदा सर्वत्र पवित्र है। यमुना का जल एक सप्ताह में, सरस्वती का 3 दिन में, गंगा जल उसी दिन और नर्मदा का जल उसी क्षण पवित्र कर देता है। यह एक अन्य प्राचीन ग्रंथ में सप्तसरिताओं का गुणगान इस तरह है। गंगे च यमुने च गोदावरी सरस्वती नर्मदा सिंधु कावेरी जलेस्मिन् संधिन कुरु। और दूसरी कथा है, इस कथा में नर्मदा को रेवा नदी और सोनभद्र को सोनभद्र से जाना जाता है। नदी यानी नदी का पुरुष रूप, ब्रह्मपुत्र भी नदी नहीं नद ही कहा जाता है। बहरहाल यह कथा बताती है कि राजकुमारी नर्मदा राजा मेखल की पुत्री थी। राजा मेखल ने अपने अत्यंत रूपसी पुत्री के लिए यह तय किया कि जो राजकुमार गुल बकावली के दुर्लभ पुष्प उनकी पुत्री के लिए लाएगा, वे अपनी पुत्री का विवाह उसी के साथ संपन्न कर देंगे। राजकुमार सोनभद्र गुल बकावली के फूल ले आए, अतः उनसे राजकुमारी नर्मदा का विवाह तय हुआ। नर्मदा अब तक सोनभद्र के दर्शन ना कर सकी थी, लेकिन उसके रूप, यौवन और पराक्रम की कथाएं सुनकर मन ही मन वह भी उसे चाहने लगी थी। विवाह होने में कुछ ही दिन शेष थे, लेकिन नर्मदा से न रहा गया। उसने अपनी दासी जुहिला के हाथों प्रेम संदेश भेजने की सोची। जुहिला को सूझी ठिठोली। उसने राजकुमारी से वस्त्र और भूषण मांगे और चल पड़ी राजकुमार से मिलने। सोनभद्र के पास पहुंची तो राजकुमार सोनभद्र उसे ही नर्मदा समझने की भूल कर बैठा। जुहिला की नीयत में खोट आ गया। राजकुमार के प्रणय निवेदन को ठुकरा न सकी। इधर नर्मदा का सब्र का वाट टूटने लगा। दासी जुहिला के आने में देर हुई तो वह स्वयं चल पड़ी सोनभद्र से मिलने। वहां पहुंचने पर सोनभद्र और जुहिला को साथ देकर वह अपमान की भीषण आग में जल उठी। तुरंत वहां से उल्टी दिशा में चल पड़ी, फिर कभी न लौटने के लिए। सोनभद्र अपनी गलती पर पछताता रहा, लेकिन स्वाभिमान और विद्रोह की प्रतीक बनी नर्मदा कभी पलट कर नहीं आई।
अब इस कथा का भौगोलिक सत्य तो देखिए कि जयसिंह नगर के ग्राम बरहा के निकट जुहिला, इस नदी को दूषित नदी माना जाता है, पवित्र नदियों में इसे शामिल नहीं किया जाता, का सोनभद्र नद से बाम पार्श्व में दशरथ घाट पर संगम होता है और कथा में रूठी राजकुमारी नर्मदा कुंवारी और अकेली उल्टी दिशा में बहती दिखाई देती है। रानी और दासी के राजवस्त्र बदलने की कथा इलाहाबाद के पूर्वी भाग में आज भी प्रचलित है। मैंने भी बचपन में ये कहानी सुनी है कि कैसे एक रानी का वेश बनाकर दासी राजा से मिलने जाती है और सब गड़बड़ हो जाता है। कथा 3। कई हजारों वर्ष पहले की बात है। नर्मदा जी नदी बनकर जन्मी, सोनभद्र नद बनकर जन्मा। दोनों के घर पास पास थे। दोनों अमरकंटक की पहाड़ियों में घुटनों के बल चलते थे। चिढ़ते चढ़ाते हंसते रूठते दोनों का बचपन खत्म हुआ। दोनों किशोर हुए, लगा और बढ़ने लगा। गुफा और पहाड़ियों में ऋषि मुनि संतों ने डेरे डाले। चारों ओर यज्ञ पूजन हवन होने लगा। पूरे पर्वत में हवन की पवित्र समिधाओं से वातावरण सुगंधित रहने लगा। इसी पावन माहौल में दोनों यंग हुए। उन दोनों ने कस्में खाई, जीवन भर एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ने का, एक दूसरे को धोखा नहीं देने की। एक दिन अचानक रास्ते में सोनभद्र ने सामने नर्मदा की सखी जुहिला नदी आ धमकी। 16 श्रृंगार किए वे वन का सौंदर्य लिए, वह भी नवयुवती थी। उसने अपनी अदाओं से सोनभद्र को भी मोह लिया। सोनभद्र अपनी बाल सखी नर्मदा को भूल गया। जुहिला को भी अपनी सखी के प्रेमी पर आकर्षण हुआ। नर्मदा ने बहुत कोशिश की सोनभद्र को समझाने की, लेकिन सोनभद्र तो जुहिला के लिए बावरा हो गया। नर्मदा ने किसी ऐसे ही असहनीय क्षण में निर्णय लिया कि ऐसे धोखेबाज के साथ से अच्छा है छोड़कर चल देना। कहते हैं तभी से नर्मदा ने अपनी दिशा पलट दी। सोनभद्र और जुहिला ने नर्मदा को जाते देखा। सोनभद्र को दुख हुआ, बचपन की सखी उसे छोड़कर जा रही है। उसने पुकारा, नर्मदा रुक रुक जाओ, लौट आओ नर्मदा। लेकिन नर्मदा जी ने हमेशा कुंवारी रहने का प्रण किया। युवावस्था में ही वह सन्यासिनी बन गई। रास्ते में घनघोर पहाड़ियाँ आईं, हरे भरे जंगल आए, पर वह रास्ता बनाती चली गई, कल कल छल छल का शोर करती हुई। मंडला के आदिम जन के इलाकों में पहुंची। कहते हैं आज भी नर्मदा की परिक्रमा में कहीं कहीं नर्मदा का करुण विलाप सुनाई देता है। नर्मदा ने बंगाल सागर की यात्रा छोड़ी और अरब सागर की ओर दौड़ी। भौगोलिक तथ्य तो देखिए कि हमारे देश की सभी बड़ी नदियां बंगाल सागर में मिलती हैं, लेकिन गुस्से के कारण नर्मदा जी अरब सागर में समा गई।
और नर्मदा को पवित्र पुण्यदायिनी नदियों में शुमार किया जाता है। नमामि देवी नर्मदे।
वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपने बहुमूल्य सुझाव कमेंट बॉक्स में अवश्य दें। धन्यवाद।